मैं हूं साक्षी सिंह और आप देख रहे हैं Arealnews. Bigg Boss OTT fame और अपनी यूनिक फैशन के लिए हमेशा ट्रोलर्स के निशाने पर रहने वाली उर्फी जावेद ने हाल ही में इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट शेयर करते हुए अपने दिल की बात की थी। उर्फी ने लिखा, लोग मुझे बहुत बुरा भला कहते हैं, मेरे फैशन और ड्रेसेस की वजह से मुझे बहुत ट्रोल किया जाता है ताकि मैं ये सब करना छोड़ दूं, लेकिन मुझे इन सब से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप अपने एंटरटेनमेंट के लिए लेते रहो मेरा नाम, लेकिन कभी-कभी मुझे सुनकर रोना आता है। लोग मुझे इस कदर बुली करते हैं कि बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो पाता, लेकिन ज़िंदगी शायद ऐसे ही चलती है। जो आपको समझते नहीं हैं उनके बारे में सोचना ही नहीं चाहिए। वैसे तो मैं ठीक रहती हूँ, लेकिन कभी-कभी ये सब चीज़ें अपसेट कर जाती हैं। लोग मुझे गाली निकालते हैं, मुझसे नफरत करते हैं, मुझे ट्रोल करते हैं। आगे उर्फी कहती हैं कि मुझे जान से मारने की धमकी देते हैं। बता दें, उर्फी जावेद सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहती हैं और उनकी अतरंगी तस्वीरें और वीडियो आते ही वायरल हो जाती हैं। उर्फी जावेद आए दिन अपने अजीबोगरीब फैशन की वजह से भी चर्चा में रहती हैं। आपको बता दें कि आरजे अनमोल और अमृता राव संग बातचीत के दौरान उर्फी जावेद ने कहा, मैं लखनऊ में थी और पंद्रह साल की थी, मैंने ऑफ शोल्डर टॉप पहना था। उस ज़माने में लखनऊ में उस तरह के कपड़े नहीं पहने जाते थे और ना ही मिलते थे। ऐसे में मैंने अपने एक टॉप को काट कर उसे बनाया था। मैंने फेसबुक पर अपनी वह टॉप पहनकर फ़ोटो अपलोड की थी और किसी ने वही फ़ोटो पॉर्न साइट पर अपलोड कर दी। उर्फी जावेद ने आगे कहा कि वह एक साधारण ट्यूब टॉप था, उसमें कुछ भी बुरा या गंदा नहीं था। लोगों ने मुझे स्लट शेम किया, पूरी सिटी, पूरा टाउन, मेरा परिवार तक उसमें शामिल था। उर्फी ने बातचीत के दौरान यह भी कहा कि फ़ोटो अपलोड होने के बाद कई लोगों ने उन्हीं की गलती बताई थी। लोगों ने यहाँ तक कह दिया कि टॉप पहनकर फ़ोटो अपलोड ही क्यों की थी। आज की खास खबर में बस इतना ही। देश दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Arealnews. धन्यवाद।